आज की वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट डिस्कस करने जा रहे हैं स्टूडेंट वीज़ा के हवाले से, स्पेशली जो January intake 2025 में आने का प्लान कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो आप अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो भी ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये जो अपडेट है वो डायरेक्टली इम्पैक्ट करेगी January intake 2025 में आने वाले स्टूडेंट्स को। अपडेट ये है कि जो मेंटेनेंस फंड्स थे वो इंक्रीज़ कर दिए गए हैं जी January 2025 से, और इसके अलावा ये जो फंड्स है वो वेरी करते हैं सिटी टू सिटी। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मेंटेनेंस फंड्स होते क्या हैं। बेसिकली मेंटेनेंस फंड आपके यहाँ पे जो डेली एक्सपेंसेस होते हैं, आपने मंथली बेसिस पे या वीकली बेसिस पे यहाँ पे आपने जो पे करने होते हैं, लाइक फूड एक्सपेंसेस हो गए, ट्रांसपोर्टेशन एक्सपेंसेस हो गए, अकोमोडेशन हो गई, और उसके अलावा नॉर्मली जो आपने मोबाइल फ़ोन के लिए जो भी एक्सपेंसेस आपने करने होते हैं, ये बेसिकली यहाँ पे आपके मेंटेनेंस फंड्स कहलाते हैं। मेंटेनेंस फंड्स के लिए जो आपको अमाउंट रिक्वायर्ड होती है ये आपके बैंक स्टेटमेंट अमाउंट से अलहदा होनी चाहिए। आप, आपके बैंक स्टेटमेंट की अमाउंट है उसके अलावा आपके पास इतनी अमाउंट होनी चाहिए। ये जो अमाउंट होती है वो वेरी कर रही होती है सिटी टू सिटी। अगर आप London में हैं तो उसकी डिफरेंट कॉस्ट होगी, अगर आप London से बाहर किसी और सिटी में आपकी यूनिवर्सिटी है वहाँ पर रहेंगे तो वहाँ पे आपको डिफरेंट मेंटेनेंस फंड्स मेंटेन करने होंगे। अभी स्टूडेंट्स के लिए बुरी खबर ये है कि ये जो मेंटेनेंस फंड्स है वो इंक्रीज़ कर देंगे आप, तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे भी शो हो रहे होंगे। अगर आप London में आ रहे हैं, आपकी यूनिवर्सिटी London में है, तो आपको London में रहते हुए आपके पास मिनिमम 1334 पाउंड्स होने चाहिए आज की डेट में। और अगर आप January intake 2025 में आते हैं तो आपके ये जो मेंटेनेंस फंड्स है वो इंक्रीज होकर 1483 पाउंड्स पर मंथ आपके अकाउंट में होने चाहिए। अगर आप आउटसाइड London की बात की जाए, किसी और सिटी की बात की जाए, तो करंटली वहाँ पे जो मेंटेनेंस चार्जेस आजकल मेंटेनेंस फंड्स है वो हैं जी 1023, और यही जो चार्जेस होंगे आई मीन January intake में वो इंक्रीज़ होकर 1136 पाउंड्स पर मंथ हो जाएंगे। तो ये बहुत बड़ी चेंज आने वाली है January intake 2025 से। तो जितने भी स्टूडेंट्स आ रहे हैं तो ये चीज़ आप अपने माइंड में रखें और अपने अकाउंट में इतने अमाउंट्स होनी चाहिए। तो अगर आप London में आ रहे हैं तो आपके पास 1483 पाउंड्स होने चाहिए, और अगर आप London से बाहर किसी और सिटी में जा रहे हैं तो आपके पास 1134 पाउंड्स पर मंथ आपके पास होने चाहिए। तो दोस्तों ये थी अपडेट स्टूडेंट वीज़ा के हवाले से। अगर आपके माइंड में फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं, और मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Bye for now.